नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Deep Knowledge में। आजकल मैं मंत्रों के जप के ऊपर कुछ बातें कर रहा हूँ। जैसे मैंने आपसे सबसे पहली बार मैं बताया था कि ओमकार का जप करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, किसी भी तरह के किसी भी मंत्र को जप करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि ये मंत्र एक कोड है, उसको डिकोड करना होगा और डिकोड करना है अपने mind से, थॉट्स के परे जा कर के, क्योंकि हमारे विचार और हमारे मुंह से निकले हुए शब्द इन मंत्रों को रिपीट कितनी बार भी कर लें उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। जैसे भूख है, ऐसे ही खुद को जानने की एक भूख हमारे अंदर है, और वो शांत कैसे होगी? जब तक हम खुद को जान नहीं लेंगे। चाहे गरीब हो चाहे अमीर, बिना खुद को जाने मन शांत नहीं होगा, और जब तक मन शांत नहीं होगा खुद को नहीं जान सकते। तो इन्हीं विचारों के ज़रिए, इसी बुद्धि के ज़रिए खुद को जानना होगा। जो मंत्र को आप जप करने की कोशिश कर रहे हैं वो किसके बारे में बता रहा है, उसका नेचर कैसा है, उसकी क्वालिटी कैसी है, और उसको समझने के बाद क्या मन शांत हो पाता है। जैसे हम लोग ZENOGA एडवांस में गायत्री मंत्र को समझने की कोशिश करते हैं। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। इतना फेमस मंत्र है। इसको अगर डिकोड करते हैं तो सबसे पहला शब्द भू, इसका क्या मतलब है, आज यही डिस्कस करना चाहता हूं मैं। भू यानी कि दिखने वाली दुनिया, ये क्या है? और दूसरी बात मैं इसी के साथ ये भी चाहता हूं कि हम समझें कि जिस दुनिया को हम इतना गहरे से जानने की कोशिश कर रहे हैं, या शायद नहीं जानने की कोशिश कर रहे हैं इसलिए कंफ्यूज हो रहे हैं, क्या वो सच है? मैं अभी ये नहीं कह रहा हूँ कि दुनिया झूठ है, माया है, क्योंकि इसी माया में आप मेरी बात सुन रहे हैं। हमारे साइंटिस्ट हर रोज़ कुछ न कुछ नया खोज रहे हैं इस दुनिया के बारे में, लेकिन फिर भी देखा जाए एक रूप से जो हम हैं, हमारा ट्रू सेल्फ है, वो इस दुनिया के कंपैरिजन में ज़्यादा रियल है। तो क्या है ये भू? सबसे पहली बात जो हमारे साइंटिस्ट हैं इस दुनिया के बारे में बातचीत करते हैं, अभी उनको एक बात भी पक्की नहीं हुई है कि फिज़िकल वर्ल्ड, ये ब्रह्मांड, ये यूनिवर्स जो हमारी आंखों के लिए एक्सेसिबल है, जिसको हमारे आँख या कान रिसीव कर पाते हैं, देख पाते हैं, सुन पाते हैं, ये एक्सपैंड कर रहा है या कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है या कुछ और कर रहा है। इसको थोड़ा ऐसे समझिए, जैसे एक छोटा सा बच्चा जब पैदा होता है तो उसका बॉडी हर रोज़ बहुत तेज़ी से बढ़ता है, और कब तक बढ़ता है? एक पॉइंट तक, और उसके बाद धीरे धीरे सिकुड़ना शुरू हो जाता है, बुढ़ापे की तरफ जब जाता है। ठीक ऐसे ही कुछ साइंटिस्ट ये मानते हैं कि ये यूनिवर्स एक्सपैंड कर रहा है, और कुछ ये मानते हैं कि यूनिवर्स ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, और कुछ लोग अभी भी कंफ्यूज हैं इसके बारे में। तो ये सबसे पहली और इंटरेस्टिंग बात है कि जिस ब्रह्मांड के अंदर हम हैं, ये एक्सपैंड कर रहा है, कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, ये क्वेश्चन नहीं है। क्वेश्चन ये है कि ये भी एक लिविंग एंटिटी है, हम भी एक लिविंग एंटिटी हैं। दूसरी बात, इस ब्रह्मांड को जिसको हम भू कहते हैं, इसको देखने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं अपनी इंद्रियां, अपने आँख, अपने कान वगैरह। ऑब्वियसली हमारी इन इंद्रियों की बहुत कम लिमिट है। हमारे आँख बस कुछ किलोमीटर देख सकते हैं, हमारे कान तो मुश्किल से एक आध किलोमीटर दूर से कोई अगर आवाज़ बहुत ज़ोर से आ रही हो तो शायद सुन लेगा, अदरवाइज़ वो भी मिस कर जाता है। तो एक तरफ दुनिया एक्सपैंड कर रही है कि कॉन्ट्रैक्ट कर रही है पता नहीं है, दूसरी तरफ जिस चीज़ को हम सच मान करके और एकदम सही मान करके अपनी इंद्रियों को यूज़ करके इस ब्रह्मांड को जानने की कोशिश कर रहे हैं, वो भी इस लायक नहीं है कि जान सके। और इसी वजह से एक बड़ी ख़तरनाक चीज़ क्रिएट होती है, उसको हम लोग ZENOGA में सुपर मिराज के नाम से जानते हैं। मिराज समझते हैं ना? मिराज मतलब वो रेगिस्तान में दिखने वाला पानी जो मृग तृष्णा की वजह से दिखाई देता है। हम लोगों को भी दिखता है रोड पर, गर्मी में बहुत चिलचिलाती धूप में ऐसा लगता है ऐसे पानी है। जो रिफ्रैक्शन हमको रोड पे दिखाई देता है और लाइट पानी की तरह दिखती है, ऐसे ही इस ब्रह्मांड में वो चीज़ें हमको दिखाई देती हैं, वो दुनिया दिखाई देती है जो बहुत बार है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करती। लेकिन हमको क्यों दिखती है? Because of reflection and because of penetration of light, glare and super waves. Modern scientist पता नहीं इस बात को कितना सच मानेंगे, लेकिन बहुत से लोगों का ये मानना है कि ये पूरा का पूरा ब्रह्मांड जो दिखने वाला ब्रह्मांड है, ये बना है पंद्रह हज़ार मिलियन गैलेक्सीज़ का। लेकिन फिर भी हमारे टेलीस्कोप्स जब इस दुनिया को देखते हैं तो कहते हैं अनगिनत, ऐसे जिसको गिना नहीं जा सकता। और अब कुछ मॉडर्न साइंटिस्ट्स ये भी मानते हैं उसके पीछे एक खास कारण है। जो ब्रह्मांड हमारा है वो डुप्लीकेट और ट्रिप्लिकेट होकर के दिखाई देता है। मतलब हम इस ब्रह्मांड में इस तरह से नहीं रहते कि ये फैला हुआ है दूर दूर तक। एक पॉइंट के बाद ये ब्रह्मांड कवर्ड है शीशे से, मिरर से। मतलब ये शीशे का मिरर नहीं है, वो रोशनी का मिरर है। और उस मिरर में हमको अपनी ही ब्रह्मांड की छवि दिखाई देती है। इसीलिए हम इसको अनगिनत मानते हैं, नेवर एंडिंग मानते हैं। लेकिन अब बहुत से साइंटिस्ट ये मानते हैं कि ये ब्रह्मांड पंद्रह हज़ार मिलियन गैलेक्सीज का बना हुआ है। अभी भी हमारे पास इतने बड़े औजार नहीं है कि ये पंद्रह हज़ार मिलियन गैलेक्सीज़ को हम पूरी तरह से देख पाएँ। लेकिन बहुत जल्दी एआई की मदद से और आगे आने वाली टेक्नोलॉजीज़ की मदद से साइंटिस्ट को पता चल जाएगा और एक बहुत बड़ा झटका मिलेगा। इसी को मैं कहता हूँ ढेर सारे स्पिरिचुअल शॉक्स। ये अगर आप साइंटिफिक मेथड नहीं यूज़ कर सकते हैं, अगर आप वो डॉक्टर या वो साइंटिस्ट नहीं हैं जिनके पास बड़े-बड़े टेलीस्कोप्स हैं, तो भी आपको ये ज्ञान हो जाएगा जैसे आप अपनी meditation की यात्रा में आगे बढ़ेंगे। क्योंकि अंदर से हमारे डिवाइन फ्रैगमेंट की और हमारे मॉलिक्यूलर बॉडी की और हमारे इलेक्ट्रॉनिक बॉडी की जो ट्रैवल करने की स्पीड है, उसके लिए ये पूरा का पूरा ब्रह्मांड बहुत छोटा है। एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊँ मैं आपको, हमारे साइंटिस्ट जब इस दुनिया को कायदे से देख पाएंगे और स्टडी कर पाएंगे, तब उनको ये भी दिखाई देगा कि बहुत सी ऐसी गैलेक्सीज़ हैं, ऐसे ब्रह्मांड हैं जो है ही नहीं। वो करोड़ों साल पहले थे, लेकिन उसकी रोशनी अभी तक हम तक पहुंची नहीं थी, और अब जब पहुंची है, जब हम उनको देख रहे हैं, तो वो है नहीं। कुछ कुछ आपको समझ में आ रहा है मैं क्या बात कर रहा हूँ? ये ब्रह्मांड तकरीबन वैसा ही है जैसा हमारा बॉडी और ब्रेन, और अगर इस ब्रह्मांड को समझना है तो तकरीबन हमको कुछ और नहीं समझना, अपने ही बॉडी और अपने ही ब्रेन और अपने ही mind को समझ लें और ये काम पूरा हो जाएगा। एक डाइवर समुद्र में गोताखोर बहुत गहरे जब गोता लगाता है, उसके ऊपर, उसके नीचे और उसके चारों तरफ पानी होता है। ठीक इसी तरह से हमारा सोलर सिस्टम, मतलब हमारी धरती और हमारे नौ ग्रह सूरज के साथ इस गैलेक्सी में, इस पूरे के पूरे ब्रह्मांड में गोता लगाता है। और इसके ऊपर और इसके नीचे ये हाइट नहीं है, इसके ऊपर स्पेस है, ऊपर भी और नीचे भी। और वो सारा का सारा स्पेस, मतलब हमारे नौ ग्रह और ये सारी की सारी गैलेक्सी, हमारी जो एक गैलेक्सी है वो कहाँ तैर रही है? वो पंद्रह अरब अलग-अलग गैलेक्सीज़ के बीच में, और इन सब के बीच में स्पेस है। इसको हम लोग इंटरस्टेलर स्पेस कहते हैं, जो आपके सामने है, जहाँ से आप ये जो हम हाथ हिला रहे हैं एक स्पेस में हिला रहे हैं। अभी भी हम साइंटिस्ट को बिल्कुल आइडिया नहीं है ये स्पेस कितने ट्रिक्स प्ले करता है। हमारे हिसाब से तो ये कुछ नहीं है, ज़ीरो है, लेकिन जो योगी जन है वो जानते हैं ये फिज़िकल वर्ल्ड है, यहाँ की कोई भी एलिमेंट ज़ीरो नहीं है। वो ट्रिक्स प्ले करने के लिए माहिर है, वो हमको इल्यूजन में फंसा सकती है। इसीलिए जितने भी ज्ञानी जन हैं, जितने भी ऋषि मुनि हैं, वो ये कहते हैं भू यूनिवर्स, फिजिकल वर्ल्ड जीने लायक नहीं है।
इसीलिए इस दुनिया में वो जो भी एक्टिविटीज़ करते हैं उन सारे कर्मों का फल वो कहाँ छोड़ देते हैं? वो यहीं छोड़ देते हैं। हम और आप जब इस दुनिया में कुछ पाते हैं, कुछ कमाते हैं, तो हम चाहते हैं बचा के रखें या तो अपने बच्चों को दे के जाएं। अपने बच्चों को मतलब हम अपने ही किसी सेल्फ को दे के जा कर के रखना चाहते हैं, मतलब इकट्ठा करना चाहते हैं। लेकिन अगर आप एक योगी की तरह इस दुनिया को देख सकें, एक ऋषि की तरह, तब आप इस भू यूनिवर्स को जीना नहीं चाहेंगे। अब आखिरी बात, इस भू यूनिवर्स के सात अलग-अलग ग्रेडेशंस हैं, श्रेणियां हैं। इनको हम लोग ZENOGA में सब स्टेजेस कहते हैं। और इन सभी अलग-अलग सब स्टेजेस में अलग-अलग टाइप के मैटर्स, मैटर्स समझते हैं ना, कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, गोल्ड, ये सब जिसके हम लोग बने हैं, ये अलग-अलग सब स्टेजेस में अलग-अलग टाइप के मैटर दिखाई देंगे। फिलहाल जो हम मैटर जी रहे हैं, जिसको हम अपनी केमिस्ट्री के बुक्स में पढ़ते हैं, वो आधा भी नहीं है। जैसे जैसे एक सब स्टेज से भू यूनिवर्स के दिखने वाली दुनिया का एक सब स्टेज से दूसरे सब स्टेज में जाएंगे, वैसे वैसे हमको नए नए पदार्थ, नए नए मैटर की डिस्कवरी होगी। लेकिन ये सारी बातें मैं क्यों कर रहा हूँ आपसे? क्योंकि इन सब में एक चीज़ है जो कभी नहीं बदलता है, और वो है आपका ट्रू सेल्फ। और ये सारी की सारी बातचीत केवल इसलिए है ताकि आपका पूरा ध्यान केंद्रित हो सके आपके ट्रू सेल्फ की तरफ। हमारा ब्रेन भूल जाता है, हमारा ब्रेन मेमोरीज से जीता है, वो हर चीज़ को देखता है, उसकी याददाश्त बनाता है और उसको फिर से रिवाइव करने की कोशिश करता है अपने आप को ज़िंदा रखने के लिए। लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूँ, मेमोरीज़ की ज़रूरत नहीं है। फिजिकल बॉडी को मेमोरीज़ चाहिए, लेकिन आपके डिवाइन फ्रैगमेंट को, आपके आत्मन को, आपके सोल को किसी मेमोरी की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो बात मैं आपसे बता रहा हूँ ये केवल इसलिए है ताकि आपका इस ब्रह्मांड के बारे में अगर कोई इल्यूजन है कि बस यही ब्रह्मांड है और कुछ नहीं है, तो उसको आप तोड़ सकें। कैसे टूटेगा? Prepare yourself for meditation. अपने आप को meditation के लिए तैयार करिए। पतंजलि योग सूत्र बहुत मुश्किल लेकिन बहुत ही कीमती सूत्राज हैं, उन्हीं को हम लोग बहुत डिटेल में पढ़ रहे हैं ZENOGA एडवांस में। हम चाहेंगे कि हर एक बच्चा, हर एक जवान और हर एक वृद्ध जो अपनी किसी भी उम्र की किसी भी पड़ाव पे है, वो ZENOGA एडवांस ज़रूर स्टडी करे इस दुनिया को छोड़ने से पहले। और अगर आप अपनी फैमिली को फाइनेंशियल बेटर पोजीशन में डालना चाहते हैं, पैसे रुपए को समझना चाहते हैं, एक कंपनी को ग्रो कैसे किया जाता है वो समझना चाहते हैं, तो WBX आज ही ज्वाइन करिए। हमारा ऐप है deep space knowledge, Play Store पे है, डाउनलोड कर लीजिए। और ज़ेनोविले बनाने के लिए आप सपोर्ट करें ताकि हम लोग एक दूसरे को मिल सकें। Thank you.